hanuman ji सफलता के देवता माने जाते हैं और माना जाता है कि अगर सुंदरकांड का पाठ कर लिया जाए तो आप हर परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। सुंदरकांड को सफलता के लिए याद किया जाता है। सुंदरकांड श्री रामचरितमानस के पांचवें अध्याय में आता है, इसलिए लोग अक्सर चर्चा करते हैं कि इस अध्याय का नाम सुंदरकांड क्यों रखा गया। सबसे पहले जान लें, श्री रामचरितमानस में सात कांड हैं और सुंदरकांड के सभी स्थानों के नाम या अधिकार के आधार पर रखे गए हैं। बाल लीला को बाल कांड बोलते हैं, अयोध्या की घटनाओं को अयोध्या कांड बोलते हैं, जंगल की जीवन की संस्कृति में बोलते हैं अरण्य, तो इसलिए अरण्य कांड। किष्किंधा राज्य के कारण किष्किंधा कांड पड़ा। लंका में हुए युद्ध का लंका कांड और जीवन से जुड़े सभी प्रश्नों के उत्तर उत्तरकांड में दिए गए हैं। अब सुंदरकांड का नाम सुंदरकांड क्यों रखा गया? हनुमान जी जब सीता जी की खोज में लंका गए थे तो जो त्रिकुटाचल पर्वत पे बसी हुई थी। त्रिकुटाचल पर्वत यानी यहाँ तीन पर्वत थे। पहला सुबेल पर्वत, यहाँ के मैदान में पूरी लड़ाई हुई थी। दूसरा है नील पर्वत, जहाँ दैत्यों के घर वाले आधार थे। और तीसरा है सुंदर पर्वत, जहाँ पर अशोक वाटिका पर्वत निर्मित है और इसी अशोक वाटिका में हनुमान जी और सीता माता जी की भेंट हुई थी। इसी कांड की सबसे प्रमुख घटना के कारण इसका नाम सुंदरकांड रखा गया था। अक्सर आप देखते होंगे कि शुभ अवसर पर गोस्वामी तुलसीदास द्वारा श्री रामचरितमानस में सुंदरकांड का पाठ किया जाता है। जिनके पास ये पूरा पाठ करने का समय नहीं है, वो इन ग्यारह चौपाइयों का पाठ करके हनुमान जी को प्रसन्न कर सकते हैं। हर इंसान सुविचार चाहता है, इसलिए उसे ब्रह्मचारी का पालन करना होगा। आपको तिरतालीस दिन तक सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं। अगर आप पूरा पाठ नहीं कर सकते तो आप इन ग्यारह चौपाइयों का पाठ करके भी हनुमान जी की पूजा का लाभ उठा सकते हैं। पूजा के लिए लाल आसन ले लें और उत्तर की ओर मुख करके भगवान की फोटो आप दक्षिण मुखी करके रख लें और गुड़ चने का प्रसाद भी रख सकते हैं। सबसे पहली सर्वकारी सिद्धि चौपाई। अगर आप जीवन में किसी तरह की समस्या से गुजर रहे हैं, आपको सफलता प्राप्त नहीं हो रही, तो उसके लिए पहला मंत्र है अतुलित बलधाम हेम शैलाभदेहम धनुज वन कृशानु ज्ञानी नाम गर्गण्यम सकल गुण विज्ञानम वानरानाम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। बोलिए श्री रामचंद्र जी की जय। इस मंत्र, इस चौपाई का पाठ करना चाहिए। ये तो बड़ों के लिए सिद्ध मंत्र है। छात्रों के लिए ओम गण गणपते नमः। बुद्धि के देवता हैं गणेश जी, उनके मंत्र का जप करें। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु मम हरो कलेश विकार। इस मंत्र को आपको जप करना चाहिए। जो भी छात्र गणेश जी के बीज मंत्र या फिर दोनों में से कोई एक मंत्र का जप करता है, उसे परीक्षा में सफलता अवश्य प्राप्त होती है। ओम नमो हनुमते रुद्र अवताराय सर्व शत्रु संहारनाम सर्व रोग हराय सर्ववंशीकरण रामदूताय स्वाहा।
और ओम नमो भगवते हनुमादाख्यात रुद्राय सर्वदुष्ट जनम, ये दो मंत्र हैं जो नीचे वाले मंत्र में बताया गया है, वो आपको दुष्ट व्यक्ति को अपने से दूर करने के लिए करना चाहिए। शुक्ल पक्ष के मंगलवार से प्रारंभ करके ग्यारह दिन मूंगे की माला पर आपको ये मंत्र ग्यारह माला रोज करनी है, ग्यारह दिन तक। पूजा के बाद उन सभी चीजों को जल में विसर्जन करना है। रोजगार वृद्धि के लिए, धन के लिए अगर आप रोजगार के लिए करना चाहते हैं तो दक्षिण की ओर मुख करके हनुमान जी की मूर्ति के सामने एक सौ आठ बार परिक्रमा करके इन चौपाइयों का जप करें। विश्व भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत अस होई, कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होई तात तुम्हें पाई। इन दोनों मंत्रों में से कोई भी आप परिक्रमा करते हुए एक मंत्र बोल लें और परिक्रमा पूरी होने के बाद हनुमान जी को चोला चढ़ाएं। चालीस दिन तक आपको रोज इस चौपाई की लाल आसन पे बैठकर लाल चंदन या मूंगे की माला से आपको जप करना है। अगर हो सके तो मंगलवार का व्रत भी करें और अगर व्रत ना भी करें तो शाम को मीठे गुड़ की रोटी या फल इत्यादि का सेवन करें। अगर आपका कोई रिश्तेदार झूठे केस में जेल में फंस गया है तो जेल से छुटने या जमानत पाने के लिए आपको इस चौपाई के मंत्र का जप करना है। हरि मरकट मरकट वाम करे परिमुर्चात मुंचती श्रृंखलिकाम। किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर तांबे का दीपक ले लें, उसमें अलसी का तेल डाल लें और उस दीपक को जला करके एक सौ आठ बार इस मंत्र का जप करें। घी की माला या रुद्राक्ष की माला से करें। चार पांच मंत्र और आपको बता देती हूँ जो आपको सुख शांति मंगल शनि ग्रह की क्रूरता को दूर कर सकते हैं। हनुमान जी की कृपा को प्राप्त करने के लिए शुक्ल पक्ष के प्रथम मंगलवार से आप इन मंत्रों को कर सकते हैं। लाल आसन पर बैठकर हनुमान जी की मूर्ति के सामने घी का दीपक जलाएं और लाल चंदन की माला या मूंगे की माला से आप इस मंत्र की का रोज ग्यारह माला जप कर सकते हैं। ओम हुम हुम हनुमते फट, ओम पवन नंदनाय स्वाहा, ओम हन हनुमते रुद्रात्मकाय हुम फट, ओम हम सर्वदुष्ट ग्रह निवारणाय स्वाहा। आपको आज बहुत चमत्कारिक मंत्र बताए गए हैं, संपूर्ण सुंदरकांड के पाठ के नियम बताए हैं। अगर वो नहीं भी करें तो कम से कम इन ग्यारह बीज मंत्रों को ग्यारह माला चालीस दिन तक कर ले और फिर आप देखेंगे कि कैसे आपके जीवन से सारी कठिनाइयाँ दूर हो जाती हैं। ऐसी ही अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।